जय हिंद साथियों, एक बार पुनः स्वागत है आपकी अपनी कोचिंग करियर टाइम में। आज मैं आपके लिए लेकर के आया हूं संधियों को पहचानने की एक बहुत ही शानदार और जबरदस्त सी ट्रिक, जिसे देखने के बाद आप स्वर संधि के किसी भी प्रश्न को बहुत ही आसानी से सॉल्व करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं हम आज की अपनी ट्रिक। हमारी ट्रिक में आज होंगी स्वर संधि और स्वर संधि के पांचों भेद, यानी कि जो पांच प्रकार की स्वर संधि है उनके सभी प्रश्न हम कैसे आसानी से सॉल्व करेंगे इसे देखेंगे। स्वर संधि का जो पहला भेद होता है उसे हम कहते हैं दीर्घ संधि, और दीर्घ संधि के किसी भी प्रश्न को बहुत आसानी से हम पहचानेंगे। जिस शब्द के बीच में आ, ई या उ की मात्रा होगी, इन मात्राओं का प्रयोग जब शब्द के बीच में किया जाएगा तो उन शब्दों में संधि होती है दीर्घ संधि। जैसे यहां पर सबसे पहले मैं आपको बताऊं, एक शब्द लिखा है महात्मा। महात्मा में शब्द के बीच में बड़े आ की मात्रा, रामावतार शब्द के बीच में बड़े आ की मात्रा, महाशय शब्द के बीच में बड़े आ की मात्रा, देवासुर बड़े आ की मात्रा। तो जिन शब्दों में बड़े आ या फिर बड़ी ई, रविंद्र में बड़ी की मात्रा, अर्धनारीश्वर में बड़ी ई की मात्रा, रवीश में बड़ी की मात्रा, कवींद्र में बड़ी की मात्रा और कवीश में भी बड़ी की मात्रा। बड़ा ऊ की मात्रा का जिसमें प्रयोग होगा वो सब भी दीर्घ संधि में जाएंगे। जैसे लघुत्सव में बड़ा ऊ की मात्रा, बधूत्सव में भी बड़े ऊ की मात्रा, ऐसे ही भूष्मा में बड़ा ऊ और भूर्जा में बड़ा ऊ। जब शब्द में बड़ा आ या बड़ी ई या बड़े ऊ की मात्रा का प्रयोग होगा तो इन मात्राओं का प्रयोग जिन शब्दों में होता है वो शब्द होते हैं दीर्घ संधि में। अगले संधि की तरफ हम जाएंगे तो अगला हमारा भेद होता है गुण संधि। गुण संधि में हम पहचानेंगे एक मात्रा वाले शब्द। इसमें एक मात्रा वाले शब्दों का मतलब है जब शब्द के बीच में ए, ओ या अर की मात्रा का, अर की मात्रा का मतलब होता है जब रा को हम इस रूप में किसी के ऊपर, किसी भी शब्द के ऊपर इस तरीके से लिख देते हैं। तो एक मात्रा वाले शब्द, चाहे वो एक ही मात्रा हो, चाहे वो ओ की मात्रा हो, या फिर चाहे वो शब्द के ऊपर इस तरीके की मात्रा हो, तो जिन शब्दों के साथ में इन मात्राओं का प्रयोग किया जाएगा वो शब्द रखे जाएंगे गुण संधि में। जैसे राजेंद्र में एक मात्रा एक ही, महेंद्र में एक, राजेंद्र राजेश में भी एक मात्रा, सुरेश में आप देखेंगे शब्द के बीच में एक ही यानी कि एक मात्रा, और नरेंद्र में भी एक मात्रा। या फिर अगला शब्द हमारे पास होगा जिसमें ओ की मात्रा का प्रयोग करेंगे, जैसे देवोत्सव में ओ की मात्रा, महोत्सव या फिर देवोर्जा। या फिर शब्द में आप देखेंगे इस तरह से अर की मात्रा का प्रयोग किया जाए, जैसे देवर्षि में आप यहाँ पे मात्रा देखेंगे, महर्षि में आप यहाँ पे मात्रा देखेंगे और सप्तऋषि में आप यहाँ पे मात्रा देखेंगे। तो जिन शब्दों में ए, ओ, अर की मात्रा का प्रयोग किया जाता है वहां पे गुण संधि होती है। अगले ट्रिक की तरफ चलेंगे। अगली संधि हमारे पास है वृद्धि संधि। वृद्धि संधि में मात्राएं एक नहीं होंगी, मात्राएं होंगी शब्द में दो। तो दो मात्राओं का प्रयोग जब शब्द में किया जाएगा, चाहे वो मात्रा एक ही हो, एक ही मात्रा का मतलब है किसी भी शब्द के ऊपर इस तरह की मात्रा, औ की मात्रा का मतलब है दो मात्राएं इस तरीके से। जब शब्द में दो मात्राओं का प्रयोग किया जाएगा तो वहां पे वृद्धि संधि होती है। जैसे देवेश्वरे में आप देखेंगे इस तरीके से दो मात्राएं हैं, महेश्वरे में दो मात्राएं हैं और आप देखेंगे एक एक में भी दो मात्राएं हैं। जैसे अब मैं औ की मात्रा की बात करूं तो यहां पे है देवौशस में दो मात्राएं हैं, मोहजस में दो मात्राएं हैं। तो जब दो मात्राओं का प्रयोग किया जाएगा तो दो मात्रा वाले शब्द होते हैं वो रखे जाते हैं वृद्धि संधि में। अगले तरफ बढ़ेंगे तो अगले हमारे पास संधि है एयर संधि। इसमें शब्द में या, वा और रा का प्रयोग किया जाएगा। तो यहाँ पे आप देखेंगे या की पहचान यह है, या से पहले जिन शब्दों का प्रयोग किया जाता है वो होंगे वर्ण आधे। जैसे प्रत्येक में या से पहले आधा, प्रत्यक्ष में या से पहले आधा, अत्यधिक में या से पहले आधा और यहाँ पे अत्यंत में भी या से पहले आधा। तो जिन शब्दों में या हो और या से पहले वर्ण आधा हो तो वहां पे संधि होगी एड़। या फिर आप देखेंगे अगला वर्ण हो हमारे पास वाह। जैसे यहाँ पे देखेंगे आप स्वच्छ, यहाँ पे देखेंगे स्वागत और पहले का यहाँ पे वर्ण है वो आधा। तो जब या वा से पहले वर्ण आधा हो तो वहां पे एड़ संधि होगी। अगला आप देखेंगे रा। रा में आप देखेंगे जो रा होता है ये बदल जाता है त्रा में। जैसे यहां पे मैं आपको समझाऊं, एक शब्द मैंने लिखा पितृ प्लस आज्ञा। जब ये ऋण होता है, ये आ के साथ में मिलता है तो ये बदल जाएगा त्रा में। तो जैसे यहाँ पे मैंने लिखा पित्राज्ञा, मातृच्छा, मात्रानुमति, तो यहाँ पे ये जो है वो त्रा के रूप में प्रदर्शित होता है और ऐसी कंडीशन में भी कौन सी संधि होगी, एयर संधि। तो या वा से पहले जब वर्ण आधा आता है तो वहां पे एयर संधि होगी और रा जब त्रा के रूप में मिलेगा शब्द के बीच में तो भी वहां पे कौन सी संधि होगी, एयर संधि। यहाँ पे मैंने लिख रखा है आधे व्यंजन वाले वर्ण या फिर आधे व्यंजन वाले जब वर्ण प्रयोग किए जाते हैं या फिर जब शब्द के बीच में आधा व्यंजन हो तो ऐसे शब्द भी किसमें रखे जाएंगे, एयर संधि में। अगली हमारे पास संधि है अयादि संधि। अयादि संधि में जो शब्द के बीच में उच्चारण होता है वो ए, आय, आई, औ, आओ, आवी या फिर आबू का होता है। जैसे एक शब्द आया नयन, नयन जब आप नयन का उच्चारण करेंगे तो नयन का जब उच्चारण करेंगे तो नयन में आएगा ए। जैसे आप कहेंगे नायक, नायक का जब आप उच्चारण करेंगे तो नायक का उच्चारण करने में आपको आवाज सुनी, सुनाई देगी आय। नायक, नायिका, आई की ध्वनि, पवन, औ की ध्वनि, पावन, पावन, आओ की ध्वनि। यहां पे है नाविक, नाविक, आवी की ध्वनि। अगला है भावुक, आबू की ध्वनि। तो जिन शब्दों में इनकी ध्वनि दिखाई देगी हमें या इनकी ध्वनि सुनाई दे तो उन शब्दों में संधि होती है अयादि संधि। ये थी हमारे पास संधियों की पहचानने की एक शानदार सा तरीका, एक बेहतरीन सी ट्रिक। ऐसी ही शानदार और जबरदस्त ट्रिक देखने के लिए आज ही ज्वाइन करें अपने चैनल करियर टाइम को। जय हिंद, जय।